वैन के थाप द्वारा लिखा गया पुस्तक Hindi audio super trader book. Part दो, एक ईमानदार आत्म मूल्यांकन करें। एक पीक परफॉर्मेंस ट्रेडर सबसे अच्छा होने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है और जो कुछ भी करता है वो सबसे अच्छा होता है। जो कुछ भी होता है उसके लिए वो पूरी तरह से जिम्मेदार महसूस करता है और इस तरह गलतियों से सीख सकता है। इन लोगों के पास आमतौर पर व्यापार के लिए एक कार्यशील व्यवसाय योजना होती है क्योंकि वे व्यापार को एक व्यवसाय के रूप में मानते हैं। वो व्यवसाय योजना उन्हें वो करने का विश्वास दिलाती है जो उन्हें बाजार से बड़ा लाभ कमाने और अपनी गलतियों से सीखने के लिए करने की आवश्यकता होती है। इस पुस्तक का पहला खंड कुछ नए निवेश के बारे में नहीं है। यह इस बारे में है कि शिखर स्तर पर व्यापार करने के लिए मानसिक रूप से सर्वोत्तम संभव स्थिति में कैसे रहें। मेरा पसंदीदा कार्टून चरित्र सैम है, जो व्यापारिक बाघ है। यहाँ दिखाया गया है कि वो अपने अंदर देख रहा है। एसएएम सफल ट्रेडिंग निवेश की प्रक्रिया के माध्यम से हमारा मार्गदर्शन करेगा। आरंभ करना। कुछ अवधारणाएँ जो आपको अवश्य मास्टर करनी चाहिए एक ट्रेडर फर्स्ट के रूप में। आपको अपने बारे में एक मजबूत प्रारंभिक मूल्यांकन की आवश्यकता है और अपने प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए आपको क्या करने की आवश्यकता है। इसे इस तरह देखो। मान लीजिए आप रेगिस्तान के बीच में हैं। कोई सड़क नहीं है, लेकिन आपके पास एक नक्शा है जो दर्शाता है कि आपको कहाँ जाना है। हालाँकि जो गायब है वो इस बात का संकेत है कि आप अभी कहाँ हैं। याद रखें कि आप रेगिस्तान के बीच में हैं। जब आप नहीं जानते कि आप कहाँ हैं तो आप वहाँ कैसे पहुँच सकते हैं जहाँ आप जाना चाहते हैं? इसी तरह यदि आप अपने बारे में ज़्यादा नहीं जानते हैं तो आप एक व्यापारी के रूप में खुद पर कैसे काम कर सकते हैं? ज़्यादातर लोगों की यही स्थिति होती है। उन्हें लगता है कि वे खुद को अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन वे वास्तव में अपने बारे में कुछ नहीं जानते हैं। उदाहरण के लिए, क्या आपने अपने बारे में अपने विश्वासों की एक सूची बनाई है? क्या आप वे विश्वास हैं? दूसरा, यदि आप कुछ चाहते हैं तो आपको उसे होने का अभ्यास करना चाहिए। होना, दूसरे शब्दों में, करने या होने से पहले आता है। मेरी राय में, ज़्यादातर लोग अच्छा व्यापार करना चाहते हैं, लेकिन उनकी प्राथमिक चिंता यह है कि इसे कैसे किया जाए और सफलता हासिल की जाए। आपको पहले एक सफल ट्रेडर बनने का अभ्यास करना चाहिए। उस मनस्थिति से आपको इस बारे में जानकारी मिलेगी कि क्या करना है।
और इससे वो पैदा होगा जो आप पाना चाहते हैं। बहुत से लोग यह भी मानते हैं कि आगे बढ़ने के लिए उन्हें संघर्ष करना चाहिए और कड़ी मेहनत करनी चाहिए। यह सफल होने के बारे में उपरोक्त कथन का विरोध है। अगर आपको लगता है कि आपको सफल होने के लिए संघर्ष करना होगा तो आप शायद बहुत संघर्ष करेंगे। तीसरा, कई व्यापारियों के पास वो है जिसे मैं पूर्णतावाद जटिलता परिसर कहता हूँ। दूसरे शब्दों में, जो आपके पास है वो कभी भी काफ़ी अच्छा नहीं होता है। इसे हमेशा किसी न किसी तरह से सुधारा जा सकता है। हमेशा एक और निकास या कोई अन्य प्रविष्टि होती है जो इसे बेहतर बनाती है। इसका मतलब यह है कि आप हमेशा नए विचारों से जूझते रहेंगे। नतीजतन, आप व्यापार के वास्तविक मुद्दे पर कभी नहीं पहुँचेंगे और सिर्फ़ एक व्यापारी होने के नाते व्यापार कर रहे हैं। इसके बजाय, परीक्षण करने के लिए हमेशा एक और चीज़ होती है, हमेशा एक और काम करना होता है, और कभी भी आराम करने और व्यापार करने के लिए पर्याप्त समय नहीं होता है। जटिलता को त्यागें और सरलता की ओर बढ़ें। सबसे अच्छे व्यापारी हमेशा वे होते हैं जो सादगी का अभ्यास करते हैं। उदाहरण के लिए, हाल ही में एक संगोष्ठी में एक व्यापारी ने टिप्पणी की, मैं बस वही खरीदता हूँ जो ऊपर जा रहा है। अगर यह मेरे खिलाफ जाता है तो मैं तुरंत आउट हो जाता हूँ। अगर यह मेरे पक्ष में जाता है तो मैंने इसे चलने दिया। मैंने ऐसा करके बहुत पैसा कमाया है। यह सरलता है। लेकिन आप इसे तभी कर सकते हैं जब आपका मन और आत्मा शुद्ध हो और आप ध्यान दे रहे हो कि बाज़ार क्या कर रहा है। यह आत्मा की पवित्रता है जो फर्क करती है। यह विशेष व्यापारी हमेशा व्यापारिक दिन शुरू करने से पहले आंतरिक मार्गदर्शन माँगता है। मेरा मानना कि इससे बहुत फर्क पड़ता है। चौथा, कई व्यापारियों और सामान्य तौर पर लोगों का आत्मसम्मान कम होता है। यदि आपको विश्वास नहीं है कि आप योग्य हैं, तो वो विश्वास बाकी सब चीज़ों पर हावी हो जाएगा। आप विश्वास कर सकते हैं। अगर मैं सिर्फ़ पैसे का व्यापार कर सकता हूँ, तो मैं अपने बारे में बेहतर महसूस करूँगा। हालाँकि, यह विश्वास वास्तव में दो मान्यताओं से बना है। कम आत्मसम्मान और यह विश्वास कि कम आत्मसम्मान व्यापारिक सफलता से निश्चित होगा। दुर्भाग्य से ऐसा प्रतीत नहीं होता है। कम आत्मसम्मान हमेशा हावी होने लगता है और खुद को सही ठहराने के लिए व्यवहार पैदा करता है, जब तक कि निश्चित रूप से आप इसके बारे में जागरूक नहीं होते हैं और उस तरह का आत्म कार्य करते हैं जो आपके आत्मसम्मान में सुधार करेगा।
अगर आपको लगता है कि जीवन एक संघर्ष है, तो शायद यह आपके कम आत्मसम्मान के कारण है। इन सभी मुद्दों की कुंजी खुद को समझना और यह महसूस करना है कि आप ट्रेडिंग में अपने परिणामों का मूल कारण हैं। जब आप ऐसा करते हैं, तो आपने सफलता की राह पर चलना शुरू कर दिया है। अपने व्यापार में पिछले नुकसान के बारे में सोचें। इसके कारण क्या हुआ? इसके लिए कौन जिम्मेदार था? यदि आपकी प्रतिक्रिया आपके अलावा कुछ और है, उदाहरण के लिए बाजार, मेरे दलाल, बुरी सलाह, तो आप अपने परिणामों की ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे हैं। जब तक आप इसे समझ नहीं लेते तब तक आप गलतियों को बार बार दोहराते रहेंगे। इसके विपरीत, यदि आप अपने निवेश परिणामों के लिए पूरी ज़िम्मेदारी स्वीकार करने के इच्छुक हैं, तो आप अपने द्वारा की गई सभी गलतियों को समझना शुरू कर देते हैं और उन्हें ठीक करने में सक्षम होते हैं। बाजार आपका वित्तीय विश्वविद्यालय बन जाएगा। इसके अलावा, आप महसूस करेंगे कि आप अपने व्यापार या निवेश की सफलता में सबसे महत्वपूर्ण कारक हैं। यदि आप इसे समझते हैं, तो आप भीड़ से बहुत आगे हैं। मुझे एक बार इंग्लैंड के एक सज्जन का फ़ोन आया जो मेरे चरम प्रदर्शन के लिए घरेलू अध्ययन सामग्री के माध्यम से काम कर रहे थे। उन्होंने कहा, मैं छह महीने से अधिक समय से आपके पाठ्यक्रम पर काम कर रहा हूँ। इसने मुझे अपने बारे में बहुत कुछ महसूस करने में मदद की है। लेकिन एक चीज़ है जो उसने नहीं की है। इसने मुझे सकारात्मक प्रत्याशा प्रणाली नहीं दी है। उस कथन के बारे में विडंबना यह है कि मैंने उस पाठ्यक्रम में एक पद्धति प्रदान करने का प्रयास नहीं किया था। यह एक चरम प्रदर्शन व्यापारी, निवेशक बनने के बारे में है। यदि आप किसी चीज़ में अच्छा बनना चाहते हैं, तो आपको एक ऐसा तरीका तैयार करना होगा जो आपको सूट करे। यह तभी संभव है जब आप अपने विश्वासों के अनुरूप कार्यप्रणाली को डिज़ाइन करें। अपने उद्देश्यों को पूरा करें और आप जो हैं उससे मेल खाते हैं। यदि आपका मन और आत्मा शुद्ध है और आप ध्यान दे रहे हैं कि बाजार क्या कर रहा है, यह आत्मा की पवित्रता है जो फर्क करती है। यह विशेष व्यापारी हमेशा व्यापारिक दिन शुरू करने से पहले आंतरिक मार्गदर्शन माँगता है। मेरा मानना कि इससे बहुत फर्क पड़ता है। चौथा, कई व्यापारियों और सामान्य तौर पर लोगों का आत्मसम्मान कम होता है। यदि आपको विश्वास नहीं है कि आप योग्य हैं, तो वो विश्वास बाकी सब चीज़ों पर हावी हो जाएगा। आप विश्वास कर सकते हैं, अगर मैं सिर्फ पैसे का व्यापार कर सकता हूँ, तो मैं अपने बारे में बेहतर महसूस करूँगा। हालाँकि, यह विश्वास वास्तव में दो मान्यताओं से बना है।
कम आत्मसम्मान और यह विश्वास कि कम आत्मसम्मान व्यापारिक सफलता से निश्चित होगा। दुर्भाग्य से ऐसा प्रतीत नहीं होता है। कम आत्मसम्मान हमेशा हावी होने लगता है और खुद को सही ठहराने के लिए व्यवहार पैदा करता है, जब तक कि निश्चित रूप से आप इसके बारे में जागरूक नहीं होते हैं और उस तरह का आत्म कार्य करते हैं जो आपके आत्मसम्मान में सुधार करेगा। अगर आपको लगता है कि जीवन एक संघर्ष है, तो शायद यह आपके कम आत्मसम्मान के कारण है। इन सभी मुद्दों की कुंजी खुद को समझना और यह महसूस करना है कि आप ट्रेडिंग में अपने परिणामों का मूल कारण हैं। जब आप ऐसा करते हैं, तो आपने सफलता की राह पर चलना शुरू कर दिया है। अपने व्यापार में पिछले नुकसान के बारे में सोचें। इसके कारण क्या हुआ? इसके लिए कौन जिम्मेदार था? यदि आपकी प्रतिक्रिया आपके अलावा कुछ और है, उदाहरण के लिए बाजार, मेरे दलाल, बुरी सलाह, तो आप अपने परिणामों की ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे हैं। जब तक आप इसे समझ नहीं लेते तब तक आप गलतियों को बार बार दोहराते रहेंगे। इसके विपरीत, यदि आप अपने निवेश परिणामों के लिए पूरी ज़िम्मेदारी स्वीकार करने के इच्छुक हैं, तो आप अपने द्वारा की गई सभी गलतियों को समझना शुरू कर देते हैं और उन्हें ठीक करने में सक्षम होते हैं। बाजार आपका वित्तीय विश्वविद्यालय बन जाएगा। इसके अलावा, आप महसूस करेंगे कि आप अपने व्यापार या निवेश की सफलता में सबसे महत्वपूर्ण कारक हैं। यदि आप इसे समझते हैं, तो आप भीड़ से बहुत आगे हैं। मुझे एक बार इंग्लैंड के एक सज्जन का फ़ोन आया जो मेरे चरम प्रदर्शन के लिए घरेलू अध्ययन सामग्री के माध्यम से काम कर रहे थे। उन्होंने कहा, मैं छह महीने से अधिक समय से आपके पाठ्यक्रम पर काम कर रहा हूँ। इसने मुझे अपने बारे में बहुत कुछ महसूस करने में मदद की है। लेकिन एक चीज़ है जो उसने नहीं की है। इसने मुझे सकारात्मक प्रत्याशा प्रणाली नहीं दी है। उस कथन के बारे में विडंबना यह है कि मैंने उस पाठ्यक्रम में एक पद्धति प्रदान करने का प्रयास नहीं किया था। यह एक चरम प्रदर्शन व्यापारी, निवेशक बनने के बारे में है। यदि आप किसी चीज़ में अच्छा बनना चाहते हैं, तो आपको एक ऐसा तरीका तैयार करना होगा जो आपको सूट करे। यह तभी संभव है जब आप अपने विश्वासों के अनुरूप कार्य प्रणाली को डिज़ाइन करें, अपने उद्देश्यों को पूरा करें और आप जो हैं उससे मेल खाते हैं।